हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए एक और परमानेंट भर्ती लेकर आ चुका हूँ। जी हाँ, बीएसएफ से परमानेंट भर्ती आ चुकी है। 64 पदों पर पैरामेडिकल की वैकेंसी आ चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, BSF नर्स भर्ती 2023। दोस्तों बीएसएफ की तरफ से चौंसठ पदों पर SI, staff nurse, ward boy आया, एएसआई पैरामेडिकल की यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ, बिल्कुल परमानेंट भर्ती है, सरकारी नौकरी है और इसमें पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में बता दें तो पीईटी के बारे में जानकारी देंगे, हाइट के बारे में जानकारी देंगे, क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी देंगे, सैलरी के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों अभी आप लोग 22 फरवरी 2023 तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं सबसे पहले शॉर्ट नोटिफिकेशन पर। दोस्तों जैसे ही आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन आएगा, जैसे ही आप लोगों का लिंक एक्टिवेट होगा और ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा, मैं एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा। बाकी इस वीडियो में मैं आपको ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले शॉर्ट नोटिफिकेशन पर। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ऑफिशियल फुल नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। दोस्तों तीन पेज का नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है और यह अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन जो है बीएसएफ की तरफ से जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए, government of India, ministry of home affairs, directorate general border security force, यहाँ सिक्योरिटी फोर्स यानी कि बीएसएफ से दोस्तों वैकेंसी आ चुकी है। रिक्रूटमेंट सेक्शन है और यहाँ पे देखिए शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। इसमें देखोगे तो group B and group C in paramedical staff in BSF 2023 यानी कि various post group B and group C की पैरामेडिकल की वैकेंसी आ चुकी है। तो यह short notification directorate general border security force BSF की तरफ से जारी किया गया है। सीमा सुरक्षा बल से वैकेंसी है और group B and group C की परमानेंट भर्ती है, सरकारी नौकरी है और इसमें पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई करोगे और ऑनलाइन मोड में ही दोस्तों आप लोगों को फॉर्म यहाँ पे फिल करना है। क्लियर? जी हाँ, ये देख सकती हो नोटिफिकेशन है। अब यहाँ पे सबसे पहले देखिए पोस्ट है और कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी है, टोटल कितनी वैकेंसी इसकी जानकारी है। और यहाँ पे आप लोग देखोगे तो पे स्केल के बारे में भी जानकारी दी गई है। एसआई स्टाफ नर्स की जो है दस वैकेंसी है, इसमें यूआर कैटेगरी के लिए तीन वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन वैकेंसी, ओबीसी के दो वैकेंसी और एससी के लिए दो वैकेंसी है। इसमें लेवल सिक्स के अंतर्गत मैक्सिमम सैलरी एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये मिलने वाली है। नंबर टू देखिए एएसआई डेंटल टेक्नीशियन की यहाँ पे एक वैकेंसी है, लेवल फाइव के अंतर्गत सैलरी मिलेगी। एंड एएसआई लैब टेक्नीशियन की यहाँ पे सात वैकेंसी है, इसमें लेवल फाइव के अंतर्गत सैलरी मिलेगी। सबसे ज़्यादा वैकेंसी एक्सरे असिस्टेंट के लिए रखी गई है, तो junior x-ray assistant head constable की यहाँ पे चालीस वैकेंसी है और इसमें लेवल फोर के अंतर्गत सैलरी मिलेगी। इसमें मैक्सिमम सैलरी इक्यासी हज़ार सौ रुपये एंड एएसआई डेंटल एंड लैब के लिए दोस्तों बानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको मैक्सिमम सैलरी मिलने वाली है। कांस्टेबल टेबल बॉय की यहाँ पे एक वैकेंसी है, लेवल थ्री के अंतर्गत सैलरी मिलेगी। एंड यहाँ पे देखिए CT ward boy ward girl आया, वार्ड बॉय वार्ड गर्ल आया की यहाँ पे पाँच वैकेंसी है, लेवल थ्री के अंतर्गत सैलरी मिलेगी, maximum salary sixty nine thousand hundred rupees यहाँ पे दी जाएगी। तो ये आप लोग देख सकते हो कितनी वैकेंसी है। टोटल अगर बात करेंगे सिक्सटी फोर यहाँ पे वैकेंसी है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी एक्सरे की होने वाली है, चालीस वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों नर्सिंग की वैकेंसी है, दस वैकेंसी है। इसके बाद लैब टेक्नीशियन की यहाँ पे वैकेंसी है, है ना। नीचे आओगे तो तीस दिनों के अंदर आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, यानी कि एक से दो दिनों के अंदर आप लोगों का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और आप लोग बाईस फरवरी दो हज़ार तेईस तक दोस्तों फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। नीचे आओगे तो क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी दी गई है। एस I staff nurse में दोस्तों अगर आपने जी एन एम का रखा है, बी एस सी नर्सिंग का रखा है तो बिल्कुल यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करोगे। फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो G N M, G N M plus B S C nursing, B S C post certificate, B S C post basic B S C nursing, जी हाँ, ये सभी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे और बिल्कुल फ्रेशर यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। एक्सपीरियंस दोस्तों नहीं चाहिए। एएसआई डेंटल टेक्नीशियन में दोस्तों अगर आपने बारहवीं पास कर रखा है और डेंटल टेक्नीशियन में डिप्लोमा कर रखा है दो साल का और फ्रेशर हो तो भी आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद ऑप्शन सी देखिए तो एएसआई लैब टेक्नीशियन में दोस्तों अगर आपने डीएमएलटी कर रखा है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इसमें डीएमएलटी बिल्कुल फ्रेशर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर एक्सरे टेक्नीशियन में दोस्तों अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है या सर्टिफिकेट कर रखा है, सर्टिफिकेट कोर्स कर रखा है रेडियोग्राफी में, तो आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सिक्स मंथ का कम से कम आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप लोग जो है एक्सरे असिस्टेंट में फॉर्म को अप्लाई करोगे। इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी चालीस वैकेंसी है। कांस्टेबल की वैकेंसी है, इसमें बारहवीं पास फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर बारहवीं पास नहीं हो तो दसवीं पास हो तो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। और वार्ड बॉय वार्ड गर्ल आया में भी दोस्तों अगर आप लोग दसवीं पास हो तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। अगर एक्सपीरियंस है अच्छी बात है, नहीं है तो भी फॉर्म को अप्लाई करिए। इसके बाद देखिए तो यहाँ पे एज लिमिट के बारे में जानकारी दी गई है और फिर आपका फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में जानकारी है। जब आप लोगों का फुल नोटिफिकेशन आएगा तो एज क्राइटेरिया के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अभी कितनी वैकेंसी है मैंने आपको बता दी है, कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी के बारे में जानकारी दे दी है, कौन कौन से पोजीशन इसकी जानकारी हमने आपको दे दी है, साथ ही क्वालिफिकेशन क्या होगी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थी इसकी भी जानकारी हमने आपको दे दी है। अब नंबर फोर देखिए, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी पीएसटी के बारे में जानकारी है। यहाँ पे देखोगे तो the minimum requirement for the candidates for the post of SI staff nurse, ASI dental technician, ASI lab technician and junior x-ray technician. इसके लिए दोस्तों यहाँ पे बोला गया है मेल अगर हो तो आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, जी हाँ, फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, और चेस्ट आपकी 76 सेंटीमीटर, जी हाँ, और 81 सेंटीमीटर एक्सपेंडेड करने पर।
और वेट यहाँ पे जो है आपके हाइट के अनुसार आपकी वेट होनी चाहिए, है ना। बाकी फीमेल के अगर आपके पास फी, आप फीमेल हो और आपकी हाइट 150 सेंटीमीटर है तो भी आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो यहाँ पे पोस्ट दिया गया है nursing, dental technician, lab technician, x-ray technician, अगर फीमेल हो तो आपके लिए जो हाइट है ऑल कैटेगरी के लिए 150 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। बाकी वेट और आपकी जो चेस्ट है इससे मतलब नहीं है, बस आपकी हाइट 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? जी हाँ। इसके बाद देखिएगा और यहाँ पे जो कांस्टेबल है, table boy, ward boy, ward girl आया के लिए फीमेल में एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट है और मेल के लिए one sixty seven point one sixty seven point five centimetre height यहाँ पे होनी चाहिए। क्लियर है? बाकी देखिए नोटिफिकेशन है और ये दोस्तों शॉर्ट नोटिफिकेशन पब्लिश कर दिया गया है। यहाँ पे डेट आप लोगों के लिए मेंशन किया गया है 24 जनवरी 2023 और सीबीसी नोटिस नंबर यहाँ पे दिया गया है, ये आप लोग नोट कर सकते हो। और यहाँ पे 24 नवंबर 2023 को दोस्तों नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है, ये आप लोग देख सकते हैं। तो एक एक करके मैं आपको बता दूं, यहाँ पे 22 फरवरी तक आप लोग फॉर्म को अप्लाई करोगे। बीएसएफ की वैकेंसी आ चुकी है, 64 पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई है। और इसमें दोस्तों सिलेबस क्या होगी, सिलेबस के अलावा age criteria, important date, application fees, इन सभी की जानकारी फुल नोटिफिकेशन में दी जाएगी। और फुल नोटिफिकेशन दोस्तों आने वाले समय में 24 घंटे के अंदर या फिर दोस्तों 2 से 3 दिनों के अंदर आपकी फुल नोटिफिकेशन आ जाएगी और आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही फुल नोटिफिकेशन आएगी और आप लोग जो हैं आपका लिंक एक्टिवेट होगा, मैं वीडियो बना दूंगा, स्पेशल वीडियो आएगी कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है और फुल नोटिफिकेशन की ए टू जेड सारी जानकारी मैं आपको उस वीडियो में दे दूंगा। बाकी अभी कितनी वैकेंसी है मैंने इसकी जानकारी दे दी है। इसके अलावा बता दिया कि ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म अप्लाई करना है। क्वालिफिकेशन के बारे में भी मैंने आपको अच्छे से जानकारी दे दी है। इसके अलावा नीचे आओगे तो पीएचडी के बारे में, फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में हमने आपको जानकारी दे दी है। ये दोस्तों नर्सिंग वालों के लिए है, लैब टेक्नीशियन, एएसआई इनके लिए है। क्लियर है, ये आप लोग चेक कर सकते हो। तो ये आप लोग देख लेना, अगर मेल हो और एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर अगर आपकी हाइट है तो आप लोग जो है नर्सिंग के लिए लैब टेक्नीशियन है, एएसआई फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा जो फीमेल है 150 सेंटीमीटर हाइट है तो आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बाकी वेट करिए फुल नोटिफिकेशन की। धन्यवाद।